असलाम अलेकुम स्टूरेंस हम लोग क्लास 10 की जोक्रफी बढ़ रहे हैं तो इसमें बच्चे आपका जो हमारा नेक्स चप्टर है इससे पहले वाला चप्टर हमने कंप्लीट कर लिया जो हमने वाटर रिसूर्स बढ़ा था चप्टर नूबर 4 ठीक है तो आज हम स्टार्ट करने वाले है नया चप्टर मिनरल एनर्जी रिसूर्स जो आपका फिफ्ट चप्टर है जोक्रफी में से ठीक है तो बच्चे इसमें मिनरल एनर्जी रिसूर्स ये आपका हो गया फिफ्ट चप्टर और मिनरल एनर्जी रिसूर्स के बारे में हम पढ़ेंगे ठीक है तो इ भी ऐसी चीज कोई भी ऐसी चीज जो हमारे नीड्स को साटिस्फाइ करते हैं ठीक है चाहे कोई छोटा सा छोटा चीज भी हो या बड़ा से बड़ा हो जो हमारे नीड्स को एजिली साटिस्फाइ करते हैं या हमारे नीड्स को साटिस्फाइ करते हैं इसी चीज़ों को हम रि resource ठीक है mineral और energy ये भी हमारे life में बहुत ही important resource होती है ठीक है अब जैसे बचे mineral के अगर हम इसके introduction के बात करें तो आप लोग इस तरह से ये चीज़े copy पे अगर आप लिखेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा आप लोग और आपके लिखेंगे ठीक है तो introduction में है इस chapter का या mineral energy resource का हम थवटा सा introduction देखेंगे आज तो anery rerisource and we ठीक है हम अगर इस तरह से देखते हैं कि अगर mineral है या energy है या sorrow म designer resource है या energy resource है या हम जैसे लोग या हम लोग ठीक है तो ऐगर हम इस तरह से देखें तो mineral और energy resource का हमारे life में बहुत important role रहते हैं ठीक है, क्योंकि हम जयसे हम लोग food खाना खाते हैं ठीक है, उसमें जonce, हम mineral की intake या mineral intake करते हैं या mineral लेते हैं या for example, हमारी body building के लिए जो minerals चाहिए होती है अब minerals जो हमारे body building के लिए चाहिए होती है या जैसे हमारे डे-đटुडे लाइप में जो छोटे से चोटे से चीज़ जैसे फौर एग्ञापल एक छोटे से पिन से लेके एक बहुत बड़े ड़े टावर्स होते हैं शिप वोगरा जो बनते हैं हर कोई चीज हर ये सारी चीजे जो है किस से बनी है मिनरल से बनी है ठीक है तो इसलिए वेचे हम कहते हैं कि मिनरल जो है मिनरल आर इन इन डिस्पिंसिबल पार ओफ आर लाइफ ठीक है इसलिए हम कहते हैं इसलिए हम ये समझते हैं कि मिनरल जो है इन डिस्पिंसिबल पार तो इसके बाद नेक्स्ट क्या कहता है कि अब चलो यह चीज हो गया तो नेक्स्ट हम कहता है कि वाट इस अमिनरल होता क्या है या मिनरल को हम कैसे डिफाइन करेंगे ठीक है तो मिनरल बच्चे क्या होता है कि होमोजीनियस नेचरली ओकरिंग सबस्टांस विद डिफाइनेबल इंटर्नल स्ट्रक्चर ठीक है यानि मिनरल जो है कुछ ऐसे सबस्टांस होते है जो नेचर में या नेचरली ओकरिंग सबस् यानि डिफाइनेबल स्ट्रक्चर होता है इसका मतलब क्या हुआ कि मिसाल अगर सॉलिड है लिक्विड है मैटलिक है नॉन मैटलिक है इस सारी चीजे जो है हम एजिली डिफाइन कर सकते हैं मिनरल का अब बच्चे जो मिनरल जो होते हैं यह जैसे फॉर एक्जामपल मिनरल क् समझा है कि Minoras Ho arrived from naturally occurring सबस्टान्स होते हैं इस में से एक अगर हम रॉक लेते हैं ते रॉक भी क्या है एक मिनरल होता है ठीक है रॉक का अर कंबिनेशन अव हमोजीनिस सबस्टान्स अर का अर का मिनरल सुटैक है तुरोक में भी बहुत सारे combination होते है, homogenous substance होते है homogenous यहांते हैं, यहांते हैं सीं़ बहुत हैं तुरों साइंस है, जहेखने हैं तो homogenous हो गया जैसे जो same substance है यह combination of, बहुत सारे साओंज के est technique होती है रॉक तो इस चीज़ को भी हम या रॉक को भी हम मिनरल ही कहते हैं ठीक है तो रॉक में जो मिनरल पाए जाते हैं ठीक है रॉक में अगर मिनरल होता है तो रॉक में नुक्चियों मज़े जनता हैं मिनरल मोर देन वन भी होते है रॉक खुरांचीन एक मिनरल है जिसमें एक या एक से ज्यादा मिनरल भी हो सकते हैं इनारोक में ठीक है तो ये सारी चीज़े अब मिनरल जो है कहां कहां पाए जाएंगे या मिनरल्स हमें किस तरह के मिनरल्स मिलेगा तैट डिपेंड सब्वों दी फिजिकल और केमिकल कंडिशन ऑफ दी पार्ट ठीक है उस एरिया का उस प सब्वेडिया के पार्ट एस दीज़ेशन थे तो इसमें आपका एक इसमाल है जैसे कौपर तैक है कोपर जो है फॉर्मालेट होती है ओन हाइप प्रेशर में ठेक है आइप स्वारी हाई धिस हीट पर या मतलद से जान में जैसे आपकी जो डेजर्ड अएंड होती है वहां मिनरल्स फॉर्मलेट होगा तो यहां तक हमने क्या डिसकस किया चाप्टर के थोड़ा सा मिनरल एनरजी के इंट्रोडक्शन में इंट्रोडक्शन में मैं आपको यह बता है कि मिनरल्स जो हमारे लाइफ का इंडिस्पिंसिबल पार्ट है ठीक है यानि हमारे लाइफ से बिलकुल अलग नहीं है हमारे लाइफ में इसका बहुत ज्यादा रोल रहता है या हम लोग डिपेंट होते है मिनरल्स के उपर तो मिनरल्स में जैसे इसके डेफिनिशन भी आप लोगों ने समझा कि नेचरोली ओक्रिंग सबस्थांस होती है डिफाइनेबल इंटरनल स्ट्रक्चर यानि इसकी स्ट्रक्चर को हम इसली डिफाइन भी कर सकते हैं कि ये स्वालिट है लिक्विड है क्या है इस सारी चीज़ है तो इसमें एक्जामपल हमने देखा एक एक्जामपल आपका रोक रॉक भी क्या होता है मिनरल होते हैं ठीक है तो रॉक में बहुत सारे मिनरल्स भी मिल सकते हैं ठीक है रॉक में एक या एक से ज्यादा मिनरल्स भी हमें तेहने को मिलेगा ठीक है या मिल सकते है अगर मिनरल्स अब हम यहां पर क्या है कि मिनरल के फॉर्मलेशन कैसे होती है या कुन से जगे पे किस तरह के condition में ठीक है फिजिकल या chemical condition में हमें किस तरह का minerals मिलेगा ठीक है तो वो इस area का यही मतलब जैसे मैं आपको बता है physical and chemical condition के उपर depend रहता है ठीक है तो this was all about the introduction of mineral and energy resource ठीक है so thank you thank you so much